जैहिन दोस्तो मेरा नाम है बहादर लोधी और आज किस वीडियो में हम इस्टेटिक जीके के एक और ट्रेंडिंग टॉपिक को डिसकस करने वाले हैं टॉपिक का नाम है भारत की प्रमोग जीलें यानि की मेजर लेक आफ इंडिया दोस्तो यकीन मानिए इस टॉपिक से हर एक्जाम में एक से दो कॉसंतों पूछे ही जाते हैं और दोस्तो इस टॉपिक को हम बिलकुल आसान भासा में डिसकस करेंगे मैप और फोटो की माध्यम से डिसकस करेंगे ताकि आपको याद करने में आसानी हो एक और बात दोस्तो सभी जीलों को हम बिल्कुल state wise यानि की राज जबार पढ़ेंगे ओके तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं वैसे की information को कि जीलें क्या होती हैं तो दोस्तो जील जैसे कि आप लोग फोटो में भी देख पा रहे होंगे जील जल का वह इस्तिरभाग है जो चा को कहा जाता है लिम नो लौजी क्या कहा जाता है जीलों के दियन को लिम नो लौजी कहा जाता है अब विस्व की 4-5 जीले हैं जहां से question पूछे जाते हैं तो सबसे पहले तो हम उनको discuss कर लेते हैं एक question यही पूछा जाता है कि विस्व की सबसे बड़ी जील कौन सी है दोस कैस्पियन सागर जील को तो इस जील के बारे में हम सारी डिटेल को डिसकस कर लेते हैं जो कैस्पियन सागर जील है न ये छेत्रफल के आधार पर विश्व की सबसे वड़ी जील है ठीक है और ये कौन-कौन कंवेस्टान तुर्कमेनिस्तान और रुस की सीमा में ये जील इस्थ थ baix है याद रखना आब नंबर सेकिंड कोसन की बात कर लेते हैं विश्ब की सबसे उंची जील पूछी जाएगी आपसे जील है ओर कहाँ पर ये इस्थर्थ है तो आप लोग में भी देख पा रहे होंगे यह है आपकी टिटिका का जील ठीक है और यह पैरू और बॉलिबिया देश की सीमा पर त्थ ond prominent है चीक है और याद रखना कि मीठे पानी की इस्थरी ए और यह जू यह दक्षिन अमेरिका की सबसे वड़ी जील है याद रखना इसकी उंचाई कितनी है इसकी उंचाई समद्र तल से 3810 मीटर की है एक और कॉस्टन पूछट आएगा कि बिस्व की सबसे गहरी जील कौन सी है तो बिस्व की सबसे गहरी जील यदि पूछट आए तो आप कहेंग तो आपसे गहराई पूछी जाएगी एक्जाम में गहराई कितनी है 1637 मीटर और ये कहां परस्तत है तो ये रूस के साइवेरिया में इस्तत है और यूनेसको ने वर्स 1996 में विश्व बरासा सूची में समलित किया था ओके एक और कॉस्टन पूछट आएगा कि दुनिया की सबसे लंबी जील कौन सी है तो आप कहेंगे तांगा निका जील ठीक है लेकर कॉस्टन पूछा गया है कि दुनिया की सबसे लंबी जील तांगा निका जील किस महादीप में है फटा फट से आप लोग भी बता सकते हैं और वीडियो के लाश में आपको सेयर करना है कि आप दुनिया की सबसे लंबी जील है और बेकाल जील के बाद ये दुनिया की दूसरी सबसे गहरी जील भी है इसकी लंबाई कित्नी है तो 660 km इसकी लंबाई है थीक है ये जील जो है ये अफरिका महादीब के चार देशों में फैली हुई है तंजानिया डेमोक्रेटेक रीपब प्लिक औफ कांगो बुरंडी और जांबिया थीक है इन चार देसों के बीच यह जील सीमा साजा करती है ओके अब भारत की प्रमक्ष जीलों को हम डिस्कस कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अनंत नांग जील की तो अनंत नांग जील बताना है आपको कि यह किस में इस्तित है करक्ट अंसर हो जाएगा दूस्तो अनंत नांग जील जो है यह जम्मू कस्मीर में है सी ओप्सन हमारा करक्ट अंसर हो जाएगा और कोसर नांग जील की हम बात करें तो कोसर नांग जील जो है यह भी कहां परस्तित है जम्मू कस्मीर में इस्तित है ठीक है औ और हम बात करें डल जील की तो डल जील कहां पर इस्तित है ये भी जम्मू कस्मीर में इस्तित है और डल जील जो है ये जम्मू कस्मीर की स्रीनगर में इस्तित है और इसे प्रेटन के लिए लेक ओफ फिलावर्स यानि की फूलों की जील कहा जाता है और इसी को कस्मीर के मुक जील कहां परस्तत है तो मानस वल जील जो है यह जम्मू कस्मीर के कौन से जिले में इस्तत है तो गांदर वल जिले में कौन से गांदर वल जिले में इस्तत है ओके नेश्ट मारा क्वस्टन है गाट सर जील कहां परस्तत है करक्ट अंसर हो जाएगा जम्मू कस्मीर में नेश् भी जील के नाम में नांग आता है ना सारी की सारी वो जीले जम्मू कस्मीर में इस्तित हैं हम बात कर लेते हैं कि भारत में सबसे वड़ी आलवर जील कौन सी है तो भारत में सबसे वड़ी आलवर जील जो है यह बुलर जील ठीक है और बुलर जील के बारे में मैंने आपको बताया कि ये कहा परस्तत है जम्मू कस्मीर में इसी करम में नैश्ट हमारा कॉस्टन है एसिया की सबसे वड़ी ताजे पानी की जील कौन सी है तो एसिया की सबसे वड़ी ताजे पानी की जील है बुलर जील ठीक है और बुलर जील के बारे में मैंने आपको बताया कि ये जम जम्मू कस्मीर की जितनी भी जीले हैं सभी को हम एक जगा पर ट्रिक के माध्यम से डिसकस कर लेते हैं तो जम्मू कस्मीर की जीलों को याद करने के लिए आपको मन में सोचना है कि एक लड़की है वो अपने छोटे भाई को या पर किसी लड़के को कह रही है कि आप सावन ल बन जाता है डल जील वा से हमारा बन जाता है बुलर जील और यहां पर जो ले है यह क्या है साइलेंट है ठीक है और आना से हमारा बन जाता है आ से अनंतनांग जील ना से बन जाता है नागन जील और जो बेशरम लिखा है तो बेशरम के वा से वेरिनांग सा से सिसनांग और रा यहाँ पर silent है, मा से बन जाता है मानस जील, और भी जीले हैं, जम्मू कस्मीर की जिसे होकर सर जील है, तर सर जील है, अनंत नांग जील मैंने आपको बताई दिया है, को सर नांग जील है, गार्ट सर जील है, सुरन सर और मान सर जील, यह सारी जीलें कहां की हैं, जम्मू क कस्मीर की जीलों को मैंने मैप के माध्यम से भी बताया है ठीके तो यह मैप है आप लोग मैप में भी जम्मू कस्मीर की जीलों को देख सकते हैं ओके नैश्ट हमारा कॉस्टन दोस्तों उससे पहले यदि आप इसी प्रकार से बिलकुल डेटेल में करंटरफेश को पढ़ना चाहते हैं इस्टेटिक जीके को पढ़ना चाहते हैं साइंस को पढ़ना चाहते हैं तो हमारी तीनों इबुक लॉंच हो गई है आपका एक्जाम हाल फिल हाल है और आप कम समय में ज्यादा कॉन्टेंट को पढ़ना चाहते हैं रिवीजन करना चाहते हैं तो हमारी इन सारी e-book को purchase करके आप अपने study को मजबूत बना सकते हैं exam में selection ले सकते हैं आए नेश्वन की हम बात करें अब बताए लोग टक जील की बारे में लोग टक जील किस राज में है पटाफर से बताए तो लोग टक जील जो है ये मडीपुर राज में है ठीक है और हम बात करें सी करें में तो बताए कोई बुल लामजाओ राष्टे उद्ध्यान जो की विस्व में एक लोटा तैरता हुआ राष्टे उद्ध्यान है ये किस जील का एक अभिन हिस्सा है याद रखना दोस्तों केबुल लामजाओ राष्टे उद्ध्यान जो है ये विस्ब का एक लोता तैरता हुआ राष्टे उद्ध्यान है और ये जो है ये लोकटक जील का एक अभिन हिस्सा है ठीक है याद रखना C option हमारा करक्ट आंसर हो जील ये उडीसा राज में इस्ते थे ओके और अंसुपा जील की हम बात करें तो अंसुपा जील जो है ये भी उडीसा राज में इस्ते थे नैश कोस्टन है भारत की सबसे बड़ी चिलका जील किस राज में इस्ते थे भारत की सबसे बड़ी जील कौन सी ये चिलका जील और यह उड़िशा राज में इस्तित है, हम बात करें डेटेल की, तो चिलका जील भारत की सबसे बड़ी जील है, और यह एक खारे पानी की जील है, यह उड़िशा राज की पूरी खुरदा और गंजम जिलों में फैली हुई है, यह भारत में सबसे बड़ी तटिये लेगून ज चिलका जील किस तट पर इस्तित है तो दोस्तों चिलका जील जो है यह उत्री सरकार तट पर इस्तित है ओके और चिलका जील उडिसा राज में इस्तित है अब उडिसा की तीन जीलों के बारे में हमने पड़ा एक तो चिलका जील दूसरी कांजिया जील और तीसरी है सबसे लंबी जील जो है यह बेबनान जील कौनसी है बेबनान जील याद रखना और कॉस्टन पूछा जाएगा कि बेबनान जील किस राज में इस्तित है तो आप कहेंगे यह केरला राज में इस्तित है दोस्तो बेबनान जील भारत की सबसे लंबी जील है और यह एक रामसर इस्थल भी है पस्चम मंगाल में सुंदर बन के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा रामसर कौन सा है तो ये बेवनान जील है याद रखना एक बार कॉस्टन पूछा गया था कि नहरू ट्राफी बोट रेस किस जील में आयुजित की जाती है तो ये बेवनान जील में ही आ एक किसे तो यह जील में आज से थे और के श्थेत्ट की जील हैं उनकी बात करें तो बैवनान जील के बारे में हमने पड़ा के या पड़ा की जील है है प्रमंग जीलों का सहर किस सहर का उपना में जीलों का सहर किसको कहा जाता है फटा फट से वता ये ओदैपुर को कहा जाता है ठीक है और ओदैपुर जो है ये राजिस्थान राजिका एक सहर है याद रखना इसको जीलों का सहर कहा जाता है इससे हम ये समझते हैं कि राजिस्थान के अंदर बहुत सारी जीले होंगी ठी ये भी राजिस्थान में इस्ते थे नेश्टवन की बात करना है फतेसागर जील तो फतेसागर जील जो है ये भी राजिस्थान में इस्ते थे ठीक है और याद रखना फतेसागर जील जो है ये राजिस्थान के उदैपूर सहर में इस्ते थे और इस जील का नाम उदैपूर और मेवार के महराणा फटे सेंग के नाम पर रखा गया नाम रखा गया इस जील का फटे सेंग के नाम पर ठीक है और ये कैसी जील है तो ये एक कृतिम जील है कोलायत जील किस राजमेस्ते थे तो कोलायत जील राजिस्थान में है और सौरूप सागर जील की हम बात करें तो ये भी राजिस्थान में है और बीसलसर जील की हम बात करें तो बीसलसर जील जो है ये भी राजिस्थान में है हम बात करें तलवाडा जील की तो तलवाडा जील जो है ये भी राजिस्थान की एक जील है नेश कोस्टन है रंग सागर जील तो रंग सागर जील जो है ये भी राजिस्थान की जील है ओके नेश्टवन की हम बात करें तो बाल समन्द जील बाल समन्द जील जो है ये भी कहा तो पिजोला जील की सर्व बात करें तो इस को स volunteers है प्रश्द पिछोला जील किने तो तो पिचोला जील जो है ये भी राजिस्थान राज में इस्ते थे और एक कॉस्टन आप से पूछा जाएगा कि वारा फरवरी 1948 को महत्मा गांदी की राख यानि की अस्थियों को किस जील में विसरजित किया गया था तो महत्मा गांदी जी की जो अस्थियां थी जो राख थ उसको राजस्थान की नकी जील में विसरजित किया गया था तो याद रखना इस फैक्ट को और नकी जील याद रखना किस राज में इस्ते थे तो यह राजस्थान राज में इस्ते थे भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी है तो सबसे बड़ी खारे पानी की जील ये सामवर जीले और सामवर जील किस राज में इस्ते थे राजस्थान राज में इस्ते थे ठीक है राजस्थान की प्रमक जीलों की हम बात करें तो राजस्थान की प्रमक जीलों को हम ट्रिक की माध्यम से याद करेंगे ऐसा आपको सूचना है कि राज नाम का एक तो चोटे भाई ने वड़ी बेहन को पांच वज़े डराया इस ट्रिक को आप याद रखेंगे तो राजस्तान की सारे जीले याद हो जाएंगे रा से बन जाएगा राजसमंद जील, जासे जैसमंद, नैसे नक्की जील, फीसे फते सागर जील, रासे रेवासा जील, सा से बन जाएगा सामवर जील, ला से बन जाएगा लून करन सर जील, को से बन जाएगा कोचोर और कोलाय जील, पांच से बन जाएगा पंच पदरा, पो चोला जील ठीक है बजे से मारा बन जाएगा वीसलसर जील और बाप जील ड्राया से क्या बन जाएगा डेडियारा जील और धेबल जील ठीक है ये सारी की सारी जीले कहां कि हैं राजिस्थान की जीले हैं दोस्तों इस वीडियो को बनाने में मैंने भूत ही जाना समय लगाया है ठीक है ट्रिक के माध्यम से इस्टेड वाइस मैब बाइस फोटो बाइस मतलब मैंने content को बनाने में पूरी मेहनत करी है और आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा quality अच्छी लग रहे होगी पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को अभी के अभी like कर दें और आपके वाई वहन जो भी studies related तैयारी कर रहे हो न उन तक इस best content को पूरा प्रयास करें और हमें support करें आए नेश्वन की हम बात करें तो राजिस्थान की प्रमुक जीलों को हम पढ़ चुके हैं राजिस्थान की प्रमुक जील है मैप के माध्यम से भी आप देख सकते हैं ठीक है सामवर जील है ये फतिसागर जील है और यहाँ पर आपकी नकी जील है और ये पिचोला जील है ठीक है जैसमन जील है और ये ढेवर जील है ठीक है next one की अब हम बात कर लेते हैं बताएए पोवाई जील किस राज में इस्तित है तो पोवाई जील ये महराष्ट राज में इस्तित है ओके लोनार जील की हम बात करें तो लोनार जील ये भी महराष्ट राज में इस्तित है हम बात करें कि भारत में कौन सी क्रेटर जील ह ये question पूठ जाएगा, crater jheel क्या होती है, इसको भी हम समझेंगे, तो दोस्तो जो crater jheel है ना, ये कौन सी है भारत में, तो lonar jheel, ये एक crater jheel है, ये के अच्छा, crater jheel होती क्या है, तो जब जुआला मुखी का मोह, जुआला मुखी के मोह को क्या कहा जाता है, crater कहा जाता है, तो उसको हम क्या कहते है, crater jheel कहते हैं, और जो lonar jheel है ना, ये कैसी jheel है, ये एक crater jheel है भारत की, ओके, अब महराष्ट की प्रमुक जheel हों को हम discuss कर लेते हैं, तो देखिए, एक हमने पढ़ा है, lonar jheel, और ये कैसी है, ये एक crater jheel है, और याद रखना, कि lonar jheel जो ह ये महराष्ट की jheel है, और खारे पानी की jheel है, ठीक है, सिफ सागर jheel के बारे में हमने पढ़ा है, तो सिफ सागर jheel ये महराष्ट के 17 जिले में इस्तित है, कहाँ पर, महराष्ट के 17 जिले में है, और हम वैनना jheel की बात करें, तो ये महराष्ट के महावले सुर में इसते थे ठीक है और चील का निरमाण स्री अप्पा साहिब महराज द्वारा किया गया था और जील भी महराष्ट की जील है ओके नेश्ट हमारा कोस्टन है सुखना जील कहां पर इस्ते थे तो सुखना जील जो है ये चंडीगड में इस्ते थे नेश्ट हमारा कोस्टन है वर्फ से धकी घैपन जील किस राज में इस्ते थे तो घैपन जील जो है ये हिमाचल प्रदेश राजीर में श्थे थे और याद रखना यह जील यह वर्प से ढखी हुई है, ने श्के फी संटे तो और यह से, एक राजी पराशल, प्रदेश में, nे श्केज में, चंदर नाहर जील किस राज में इस्तित है करक्ट अंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश राज में गोबिंद सागर जील की बात करें तो यहां से question पूशा जाता है गोबिंद सागर जील ये भी कहां पर है हिमाचल प्रदेश राज़ में इस्तित है ओके और गोबिंद सागर जील हिमाचल प्रदेश के विलासपुर जिले में इस्तित मानो निर्मित जील है याद रखना कैसी मानो निर्मित यानि की कित्तिम जील है और ये जील सतलज नदी पर भांगलाबाद के निर्मान के कारण वनी थी और इसका नाम सिक्क धर्म के दसवे नम्मर के गुरू गोवन सिंग के नाम पर रखा गया नैश्टमार कोस्टन है बिर्गु जील बिर्गु जील के बारे ये कहां पर इस्त्रत है तो विर्गु जील भी हिमाचल प्रदेश में इस्तित है ओके अब हिमाचल प्रूदेस की प्रमुख जीलों को हम 尽कस कर लेते हैं तो देखिए एक है सूरज ताल जील और ये जील जो है हिमाचल प्रदेश के लाहुल इस्पीदी खाटी में वारा- दर्रा के ठीक नीचे इस्तित है चंदरताल जील की बात करें तो हिमाचल प्रदेश के लाहुल स्पीदी जिले के इस्पीदी भात की एक जील है रेनुका जील यह हिमाचल प्रदेश की सबसे वड़ी जील है ओके और हिमाचल प्रदेश के सिर्मोर जिले में इस्तित है और ज सबसे उंचे अर्थ फिल बांध का निर्माण करके वनाया गया था ठीक है और यह एक रामसर साइड है परासर जील की बात करें तो इस जील के निर्माण पांडव भाईयों में से एक भीमने किया था याद रखना परासर जील के निर्माण किस ने किया था भीमने किया था और गेपन जील ये सारी की सारी जीलें हिमाचल प्रदेश की जीलें हैं हिमाचल प्रदेश की जीलों को आप लोग मैप के माध्यम से भी देख सकते हैं ओके नेश्ट हमारा कॉस्टन है डोडी ताल जील किस राज में इस्ते थे तो दोस्तो डोडी ताल जील जो है ये उत्राखंड राज में इस्ते थे ओके नेश्ट है पीथम पुरी जील किस राज में इस्ते थे तो ये भी उत्राखंड राज में इस्ते थे और हम बात करें कि नौकचिया ताल जील ये कहां परिस्ते थे किस राज में करक्टांसर हो जाएगा उत्राखंड राज में एश्कोस्टान निमलिकत में से कौन सा जिला भारत के लेक डिस्टिक के नाम से जाना जाता है यानि कि जीलों का जिला किस जिले को कहा जाता है दोस्तो उत्राखंड का एक जिला है नैनी ताल जिला और इसको जीलों का जिला यानि की लेक डिस्टिक की नाम से जाना जाता है भीम ताल जील के बारे बताईए कि कहां पर इस्तित है तो ये उत्राखंड राज्जमेस्तित है ओके जहां भी ताल जोड़ जाए ना वो सारी की सारी जीलें कहां की है उत्राखंड की खुर्पा ताल जील की बात करें ये कहां पर है उत्राखंड की जील है तीक नैनी ताल द पिर सात ताल इसका नाम क्यों पड़ा कौन-कौन सी सात जीलों का समुह इसमें जुडा हुआ है तो देखिए पन्ना ताल या फिर गरो ताल नल दम्यंती ताल, पूना ताल, सोता ताल, राम ताल, रच्मन ताल, सूका ताल या फिर खुरदरिया ताल इन साथ जीलों का समू है सत ताल या फिर साथ ताल जील उत्राखंड की नैनी ताल में इस्तित है अब उत्राखंड की प्रमुक जीलों को हम ट्रक के माध्यम से पढ़ लेते हैं देखे आपको सूचना है कि नेना ने सारा माल देख लिया नेना के पास में एक लेंस है याद रखना नेना के पास क्या है एक लेंस है उस लेंस का नाम क्या है भी डो पी क्या नाम है भी डो पी और नेना जो है इस लेंस के माध्यम से सारा माल देख लेती है ये ट्रक है हमारी कितनी आसानी से हमें ट्रक याद हो जाती है देखिए तो हम वर्णन कर लेते हैं क्या बन जाता है नैसे नैना और एक नैसे बन जाता है नौकुचिया ताल और क्या बन जाता है लेंसे भी डोपी तो भीम ताल डोडी ताल और पी धम पुरी ठीक है सा से बन जाएगा साथ ताल, रा से बन जाएगा राकस ताल, मा से बन जाएगा माला ताल, दे से बन जाएगा हमारा क्या, देवताल और खा, देखा के खा से बन जाएगा हमारा खुरपा ताल जील, ये सारी की सारी जीले कहां की हैं, उत्राखंड की जीले हैं, ठीक है, अब फ्रीत थाये की नागरजुन Sagar जील किस राज में इसते थे करक्ट आसर हो जाएगा दोस्तो ती लंगरणा की जील है नागरजुन Sagar जील नेशーー कोस्टन की बात करें तो हैदराबाद इबं सिकंद्राबाद के बीच कौन सी जील इसते थे दोस्तो हैदराबाद और सिकंद्राबाद सहरों के बीच में हुसेन सागर जील इस्ते थे याद रखना और हुसेन सागर जील यदि पूछा जाए कि ये किस राज्ज में इस्ते थे तो आप कहेंगे तेलंगाना राज्ज में इस्ते थे और हैदराबाद और सिकंद्राबाद एक और question पूछा जाता है किन दो सहरों को जुडवा सहर कहा जाता है तो हैदराबाद और सिकंद्राबाद को क्या कहा जाता है जुडवा सहर कहा जाता है अब दोस्तो तेलंगाना की जितनी भी जीले हैं सभी को हम discuss कर लेते हैं एक तो है आपकी पाखल ज निर्मान करवाया था कोस्टन ये पूचा जाता है कि निर्मान किस ने करवाया था पाखल जील का तो महान काक्तिये तेलगुर आ जा थे गड़पती दियो इन्होंने पाखल जील का निर्मान करवाया था जिस भी जील से फेक्ट बनते हैं कोस्टन बनते हैं वो मैंने इंक्ल यह तिलंगाना के रेदराबाद में एक दिल के आकार की जील है कैसी दिल के आकार की जील है और इसे 1563 में इब्राहिम कुली कुतिफ सहाय ने बनवाया था और इसे मुशी नदी द्वारा खिलाया जाता है ठीक है यह रेदराबाऀ के सहर केंद्र को उसके पड़ोसी सिकंद्रवाद से भी अलग करता है यानि कि हैदराबाद और सिकंद्रवाद के बीच में कौन सी जील इस्तित है तो आप कहेंगे हुसेन सागर ठीक है और हुसेन सागर जील के किनारे दक्षिन भारत का पहला थर्मल पावर इस्टेशन हुसेन पातवे निजाम मीर उस्मान अली खांदवारा उन्नीस सो वीस में वनवाया गया था नैश्चमारा कोस्टन भारत की सबसे वड़ी कृतिम जील कौन सी है भारत की सबसे वड़ी कृतिम जील कई बार ये कृतिम रिपीट हुआ है तो गोविंद्वल्लब पंत जील जो है य ठीक है और भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित यानि की कृतिम जील है अब चूकि सबसे बड़ी कृतिम जील है तो इसका चेत्रफल सतर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है ठीक है और ये कहां परस्तत है तो उत्तर प्रदेश के सौन बद्र जिले के पीप्री नामक इ निर्मित है नेश्वन की हम बात कर लेते हैं भारत के किस राज में फुलहर जील इस्तत है तो फुलहर जील जो है ये भी कहां परस्तत है उत्तर प्रदेश में इस्तत है ठीक है और फुलहर जील उत्तर प्रदेश के पीली भी जिले में इस्तत है और इसको गौमत ताल के न दीका उद्गम होता है कॉस्तन इस वीडियो से वाहर पूछा ही नहीं जाएगा यह आपकी बहुत दोसर का बादा है एक और आइडिया मेरी मैंन में था बच्चे को बोलते हैं कि सर आप पीडियेप क्यों नहीं देते पीडियेप क्यों नहीं देते तो इसका मैंने एक solution निकाला है आइडिया मेरे mind में है आप लोग भी बताना जितने भी topic पर मैं वीडियो बना चुका हूँ लगबग 100 topic पर मैं वीडियो बना चुका हूँ इस्टेटिक GKK तो सभी को merge करके एक e-book में launch कर देता हूँ और e-book भी बहुती सस्ती रहेगी मतलब ये मान के चलो कि लगबग 50-40-50 रुपे की e-book रहेगी और इसको मैं बहुती जल्दी launch करने वाला हूँ कौन-कौन बच्चा, कौन-कौन मेरा चात्र इस e-book का bait कर रहा है मतलब इस्टेटिक जीके के जितने भी टॉपेक हैं सभी को बिल्कुल डेटेल में इस e-book में में रखने बाला हूँ मतलब बहुती सांदर e-book रहने वाली है आप लों के लिए तो कमेंट करके ज़रू बताएं कि कौन-कौन इसका bait कर रहा है नेश्वन की हम बात करें निमलिकत में से कौन सी एक कृतिम जील है तो इन चार जीलों में से कौन सी एक कृतिम जील है तो जो कोडाई कनाल जील है तमिल नाडू की एक कृतिम जील है अब तमिल नाडू की पिरमुख जीलों की बात करें तो एक क्या है एक आपकी जील होती है ओदय मार्थंद पुराम जील ठीक है और ये कहां पर है तो ये तुरू बारूर जिले में इस्तित है और एक आपकी जील हो जाती है वेरिजम जील और बेरिजम जील की हम बात करें तो ये तमिल नाडू के डिंगी गुल जिले में इस्त जील कौनसी ऑष्टर जील और झेले घृंळ अको क्या गयता है नियुक्त के पेटळ नौन चप नाला जील कहां पर अस्तत है करक्ट अंसर हो जाएगा असम राज में इस्तत है चप नाला जील असम की प्रमुक जीलों की बात करें तो एक है हाप लोंग जील ठीक है और हाप लोंग जील की बात को ने तो यह असम के दीमा हसाउ जिले में इस्तत है कहां पर दीमा हसाउ जिले में हैं और ये असम का एक मात्रहिल इस्टेशन है दूसरी जील की बात करेें तो चंदू भी जील ये कहां पर है तो ये असम राज के काम रूप जिले में बात करें तो नेक्ष्ट हमारा कोस्षन है कॉलोरु जील किस राज में इस्तित है तो कॉलोरु जील जो है यह आंद्रप्रदेश राज में इस्तित है ओके अब आंद्रप्रदेश की प्रमुख जीलों की बात करें तो यह कॉलोरु जील है और कॉलोरु जील आंद्रप्रदेश राज में इस्तित है और एसिया की सबसे और गोदावरी डेल्टास के बीच में इस्तित है और दूसरी है पुलिकट जील तो चिलका जील के बाद पुलिकट जो लेगून है ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की लेगून है और कहां पर है तो ये कोरो मंडल तट आंधर प्रदेस में और तमिल नाडू क की सीमा पर इस्तित है नेश्ट हमारा कोस्टन है पॉंगोग सो जील कहां पर इस्तित है तो पॉंगोग सो जील की हम बात करें ये लद्दाक में इस्तित है कहां पर लद्दाक में ओके और लद्दाक की दो जीले फैमस है एक तो पैंगोग सो जील ठीक है ये भारत और चाइना की सीमा पर अस्ते थे और दूसी है तो सो मोरिरी जील ये कहाँ पर है तो ये लद्दा के लेह जिले में इस्ते थे तो दो जीले हैं लद्दा की इनको आप याद रखेंगे नेश्ट है ओलेग ट्राफिक जील की एक विसेस्ता क्या होती है तो ओलेग ट्राफिक जील जो है न दोस्तु इन में क्या होता है पोस्त तत्नों का निम्न इस्तर होता है याद रखना ये question डारेक्टली इसी प्रकार से SSC के एक्जाम में पूशा गया था थोल जील की बात करें किस राज जमेशते थे तो थोल जील ये गुजरात राज जमेशते थे नेश्ट है बस्तरापुर जील किस राज जमेशते थे तो ये गुजरात राज जमेशते थे नेश्ट है नलसरोबर जील किस राज जमेशते थे तो ये भी गुजरात राज जमेशते थे अब हम गुजरात की प्रमुक जीलों को डिसकस कर लेते हैं तो देखे दोस्तो जो खजादिया जील है ये कहाँ पर है ये गुजरात के जाम नगर जिले में इस्ते थे ठीक है और खजादिया पक्षी अभ्यारन भी यहीं पर है ठीक है याद रखना और कंकरिया जील की एदी हम बात करें तो कंकरिया जील जो ही है गुजरात के अहमदावाद जिले में इस्ते थे और कंकरिया कार्नीबल गुजरात में आयोजो थूने वाला एक तिवहार भी है और थोल जील की यदि हम बात करें तो थोल जील गुजरात के महसाड़ा जिले में इस्तित एक कृतिम जील है कृतिम यानि की मानो निर्मित जील है और यह ताजे पानी की जील है जो की दल दल से घिरी हुई है ठीक है और इसको 1988 में थोल पक्षी अब्यारन घुसित किया गया था और सापू तारा जील यह भी कहां पर इस्तित है तो यह भी गुजरात में इस्तित है नेश कोस्टन है कोकरहली जील किस राज में इस्तित है करक्टांसर हो जाएगा करनाटक राज में नेश कोस्टन है बेलांदूर जील किस राज में इस्तित थै करक्टांसर हो जाएगा करनाटक राज में नेश्ट कोस्टन है कावेरी भीमेसुर जील किस राज में इस्ते थे करक्टा अंसर हो जाएगा करनाटक राज में नेश्ट है उलसुर जील किस राज में इस्ते थे तो उलसुर भी करनाटक राज में इस्ते थे नेश्ट है उंकर जील किस राज में इस्ते थे तो उंकर जील भी करनाटक राज में इस्ते थे हम बात कर लेते हैं करनाटक की प्रमुक जीलों की तो हमने उलसुर जील के बारे में पड़ा और लिंग बुडी जील ये भी करना टक में है और नर समंदी जील ये भी कहाँ पर है तो ये भी करना टक में है ठीक है नेश कोसन है चोलामू या फर इसको तिसो लिहामू कहा जाता है ये जील भारत के किस राज में इस्तित है करक्ट अंसर हो जाएगा भारत के सिक्किम राज में और सिक्किम की दो और जीलों की नाम याद रखो जो की बहुती जाना प्रमुक है एक है आपकी ग्रोंडोग मार जील ठीक है और दूसरी है चंगु जील ये सिक्किम की दो जीलें प्रमुक है कामवर जील किस राज में इस्ते थे तो जो कामवर जील है दूस्तो ये विहार राज में इस्ते थे C option सही हो जाएगा विहार की प्रमक जीलों की बात करें तो कामवर जील की बात करें सबसे पहले तो कावर जील जो ये विहार के वैगु सराय जिले में इस्ते थे और सरया में जील भी कहाँ पर है विहार में और विहार के पश्चिम चंपरन जिले में इस्ते थे और गोगाबिल जील ये भी ये कहाँ पर है विहार के कटिहार जिले में इस्ते थे नेश्टमार कोस्टन है उद्वा जील किस राज में इसते थे तो उद्वा जील की हम बात करें ये जारखंड राज में इसते थे ठीक है नेश्टमार कोस्टन है दम दमा जील किस राज में इसते थे तो दम दमा जील जो है ये हर्याना राज में इसते थे हर्याना की प्रमुक जीलों की बात करें तो एक वडखर जील ठीक है और वडखर जील जो है ये हर्याना के फरीदाबाद के पास में इस्तित है कहाँ पर हर्याना के फरीदाबाद के पास वडखल गाउं में इस्तित एक प्राक्तिक जील है और ब्रह्म सरोबर जील की बात करे तो ब्रह्म सरोवर जील हर्याना राजी के थानिस और सहर में हिंदु धर्म के लिए एक पवित्र और प्राचीन जलकुंड है दमदमा जील की बात करें तो दमदमा जील ये हर्याना के सोहिना जिली में इस्ते थे कहाँ पर हर्याना के सोहिना जिली में नेश्ट क्वेस्टन है मिरिक जील या फिर इसी को सुमेंदू जील कहा जाता है कहां पर इस्ते थे करक्ट आंसर हो जायागा दर जिलिंग में इस्ते थे नेश्ट हमारा क्वेस्टन है तम दिल जील किस राज में इस्ते थे तम दल जील की बात करें तो ये मिजुरम में इस्ते थे कहां पर मिजुरम में नैश कौस्टन है सिंदुनेदी का उद्गम किस जील से होता है तो दोस्तों सिंदुनेदी का उद्गम तिबबत में मान सरोबर जील से होता है विश्वत रेखा अफरीका महादीब की किस जील से होकर गुजरती है याद रखना दोस्तो विश्वत रेखा जो है कि अफरीका महादीब की विक्टोरिया जील से होकर गुजरती है और विक्टोरिया जील के बारे में तो आपको पता ही होगा कि अफ्रीक महादीप की सबसे वड़ी जील है और इसी जील से एक नदी भी निकलती है कौनसी नील नदी किस जील से निकलती है विक्टोरिया जील से निकलती है और नील नदी जो है ये विस्विकी सबसे लंबी न इंटर किस जील के पास इस्तित है तो करक्ट अंसर हो जायगा पुलीकट जील के पास में D option सही हो जायगा नेश्ट हमारा कॉस्टन है सौन मंदर किस जील की किनारे इस्ते थे देखिए सौन मंदर यानि की golden temple आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे ठीक है इसके बाजू में ये जील है और ये तो सभी लोग जानते होंगे कि golden temple जो ही ये पंजाब में है ठीक है लेकिन कॉस्टन में आप जो जील देख पा रहे होंगे इसका नाम क्या है अम्रिज सरुबर जील नेश्टमारा कॉस्टन ने सिचाई के लिए 16 मील लंबी चोल जील का निर्माण इन में से किस चोल सासक ने करवाया था करक्ट आंसर हो जायागा दूस्तो चोल सासक राजेंद्र प्रथम न कहा जाता है सी ओप्षन हमारा करक्ट आंसर हो जायागा दूस्तो यह जो जील है ना यह कहा परस्ते थे तो यह उत्राखंड में है ठीक है और उत्राखंड के किस जिली में इस्ते थे तो उत्राखंड के चमोली जिली में इस्ते थे और इसे रहस्माई जील कहा जाता है या फिर कंकालों वाली जील कहा दाता है दोस्तों यही वो question है जो कि directly exam में पूछे जाते हैं तो यहाँ पर जीलों से जितने भी question बन सकते थे question की बात करें तो number of question हमने 87 question को discuss किया है लेकिन हमने लगवग 150 जीलों को discuss कर लिया होगा ओके आपको वीडियो के quality आपकी बहादर सर की महनत कैसी लगी और यह इसी प्रकार से यदि आप current fs को पढ़ना चाहते हैं static eq को पढ़ना चाहते हैं science को पढ़ना चाहते हैं तो हमारी तीनों ebook को purchase कर लिजे तीनों ebook में west content को रखा गया है और इन तीनों ebook को link कहाँ पर मिल जाएगा वीडियो के description में तो selection लेना है न तो ebook को आप जरूर purchase कर लिजे एक question आपको छोड़का जा रहा हूँ इस question का answer आपको comment section में comment करके बताना है कि चंद्रगप्त मोर्ये किस बंस के संस्तापक थे प्रमुख राजबंस इतिहास के और उनकी संस्तापक इस पर मैं वीडियो वना चुका हूँ और recently मैंने ये वीडियो अप्लोड किया था और उसी वीडियो से हमने इस question को लिया है यदि आपने नहीं देखा न तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं इस्टेटिक जीके के सारे topic पर हम वीडियो वना चुके हैं कुछ एक topic रहे गए हैं तो हम वीडियो बना रहे हैं तो इस cancer comment section में comment करके ज़रूर बताएं और वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा वीडियो को like कर दीजिए आपके भाई बेहन दोस्तियार जितने भी study की तैयारी कर रहे हैं complete exam की तैयारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाए वाट्शप टेलिग्राम पर जितने भी studies related group हों सभी गुर्पों में इस वीडियो को share कीजिए और जो नए बच्चे देख रहे हैं वो चैनल को subscribe कर लें साथ में bell icon ज़रूर ताकि जब भी नया वीडियो डले न सबसे पहले आपको ही notification मिल जाए और इसी प्रकास से trending topic पर वीडियो देखना चाहते हैं तो playlist को आप visit कीजिए playlist की link i button में मिलेगी या पर नीचे description में मिलेगी या पर अभी आपको screen के उपर 3 very useful वीडियो देख रहे होंगे इन वीडियो जनों का सबका खूब खेल रखिये जए हिंदोस्तों जए भारत